आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमारे सामने जो सवाल दे रखा है इसमें हमें बोला है निम्नलिखित समीकरण निकाय को हल करो। तो यहाँ पे देखो तीन समीकरण दे रखे हैं समीकरण निकाय में। पहला समीकरण है दो एक्स प्लस वाई माइनस जेड बराबर दो, दूसरा समीकरण है एक्स माइनस तीन वाई प्लस चार जेड बराबर ग्यारह, तीसरा समीकरण है पाँच एक्स प्लस वाई माइनस तीन जेड बराबर दो। ठीक है, इस समीकरण निकाय को हल करना है। तो देखो क्रेमर के नियम से हम इसको सरल करते हैं। क्रेमर का नियम, क्रेमर का नियम, क्रेमर का नियम कहता क्या है, देखो एक अपने पास जो है चार तरह की सारणिक सारणिक बनेगी अपने पास, एक डेल्टा। देखो ये चार तरह की सारणिक कब बनती है, जब अपने पास तीन जो है चर आ जाते हैं इसमें। तो एक डेल्टा बनेगा, एक डेल्टा वन बनेगा, एक डेल्टा टू बनेगा और एक डेल्टा थ्री बनेगा। अब देखो सवाल उठता है कि ये सारणिक होते कैसे हैं, तो देखो यहाँ पे सारणिक इस तरीके से होंगे। डेल्टा जो होगा ना वो तो एक्स वाई जेड के गुणांकों से मिलकर बना होगा, ठीक है। और अपने पास जैसे जैसे डेल्टा वन, डेल्टा टू और डेल्टा थ्री में चलते हैं ना, तो उसका जैसे डेल्टा वन में चला तो पहला स्तंभ जो है इनके अचरों से बदल दिया हमने, फिर डेल्टा टू में चला तो दूसरे स्तंभ को इन अचर पदों से बदल दिया, फिर डेल्टा थ्री में चले तो तीसरे स्तंभ को अचर पदों से बदल दिया। इस तरह से मेरे पास तीनों सारणिक निकाले जा सकते हैं। तो देखो यहाँ पे मैं डेल्टा निकाल लेता हूँ। डेल्टा क्या है, इनके गुणन, इनके गुणांकों से बना सारणिक, दो एक माइनस एक, यहाँ पे आएगा एक माइनस तीन चार, एक माइनस तीन चार, और ये आ जाएगा पाँच एक माइनस तीन, पाँच एक माइनस तीन, इस तरीके से आ गया। अब देखो सारणिक का मान निकालते कैसे हैं वो मैं बता देता हूँ। प्लस माइनस प्लस चिन्ह तो क्रमशः चलते रहेंगे, साथ ही साथ हमें ये भी निश्चित करना पड़ेगा कि किसके किस पंक्ति या किस स्तंभ के सापेक्ष मेरे को सारणिक का मान निकालना है। तो मैं कहूँगा कि पहले स्तंभ, पहली पंक्ति के सापेक्ष इसका मान निकालना है, ठीक है। तो देखो दो को इसी तरह रखा, इसकी पंक्ति और स्तंभ को छोड़ा और बाकी बचे हुए अवयव का सारणिक ले लिया। सारणिक लेने का मतलब ये होता है, जैसे अपने पास ये चार अवयव बच गए तो इसको कोने वाले अवयव को इस तरह से गुणा करो, माइनस तीन को माइनस तीन से गुणा किया नौ आ गया, इसमें से घटा देना है इन दोनों का गुणा, इन दोनों का गुणा आया चार, ठीक है, नौ में से चार को घटा देना है। अब देखो ये एक माइनस के साथ आएगा, ठीक है, तो एक माइनस के साथ आ गया, इसकी पंक्ति स्तंभ को छोड़ेंगे तो तीन गुणा एक गुणा माइनस तीन माइनस तीन आ गया। अब इसमें से घटाएंगे क्या, पाँच पाँचों का बीस, माइनस का बीस घट गया। अब देखो ये माइनस एक प्लस के साथ आएगा, माइनस एक यहाँ पे आ गया, इसकी पंक्ति स्तंभ को छोड़ेंगे और बाकी की बची हुई अवयव का सारणिक ले लेंगे एक और ये प्लस का पंद्रह, एक प्लस पंद्रह, ये आ गया। अब देखो इसको सरल कर लेते हैं तो नौ माइनस चार पाँच, पाँच दूनी दस, ठीक है। यहाँ पे मेरे पास हो गया बीस और तीन तेईस, तेईस एकम तेईस प्लस का, ठीक है, माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे। और इधर देखो पंद्रह और एक सोलह, सोलह को माइनस एक से गुणा किया तो माइनस का सोलह, ठीक है, ये बच गया। अब देखो यहाँ से मेरे पास कितना बचा, आ, ये तेईस में से छः जाएंगे तो अपने पास बच जाएंगे सत्रह, तो डेल्टा का मान कितना आ गया, डेल्टा का मान आ गया सत्रह के बराबर। अब चलते हैं डेल्टा वन, डेल्टा टू और डेल्टा थ्री में, ठीक है, और फिर निकाल लेंगे हम एक्स वाई जेड का मान। कैसे निकालेंगे वो मैं बता दूंगा बाद में, पहले डेल्टा वन निकाल लेते हैं। तो डेल्टा वन में केवल अचर पद का गुणा, आ, ये पहला स्तंभ जो है अचर पदों से बदल देते हैं, दो ग्यारह दो आ जाएगा यहाँ पे, दो ग्यारह दो, ये स्तंभ आ गया, बाकी स्तंभ ऐसे के ऐसे आएंगे, ठीक है। और अब जो है अपने पास जो सारणिक बना उसका मान निकाल लेंगे। तो देखो यहाँ से वही चलेगा प्लस माइनस प्लस, ठीक है। तो दो के पहली पंक्ति के सापेक्ष निकालेंगे तो दो पंक्ति स्तंभ को छोड़ा, माइनस तीन माइनस तीन, ये नौ और ये माइनस का चार, फिर माइनस एक और यहाँ पे मेरे पास आएगा माइनस का तैंतीस और माइनस का आठ, ठीक है। फिर ये माइनस एक यहाँ पे आएगा तो ग्यारह एकम ग्यारह और ये माइनस माइनस प्लस ग्यारह प्लस छः, ये हो गया। अब देखो यहाँ से इसको सरल करेंगे तो नौ माइनस चार कितने बचे, पाँच, पाँच दूनी दस। यहाँ पे भी देखो तैंतीस और आठ कितने हो जाएंगे, इकतालीस, इकतालीस को माइनस एक माइनस माइनस प्लस बना देगा तो प्लस का इकतालीस, और इधर देखो ग्यारह और छः सत्रह माइनस का, ठीक है, ये हो गया। अब देखो यहाँ से ये टोटल मिला के कितना आ जाएगा, चौंतीस के बराबर, और ये किसका मान है, डेल्टा वन का मान है। अब चलते हैं डेल्टा टू में, तो डेल्टा टू में देखो आ, ये दूसरे स्तंभ की जगह आ जाएगा, तो दूसरा स्तंभ मेरे पास क्या बनेगा, दो ग्यारह दो, ठीक है, दो ग्यारह दो। देखो तीसरा स्तंभ वही रहेगा, माइनस एक चार माइनस तीन, और पहला स्तंभ वही रहेगा जो डेल्टा में था, दो एक दो एक पाँच, ठीक है, दो एक पाँच। अब इसमें भी देखो इसका सारणिक निकाल लेंगे, ये किसके बराबर है, ये डेल्टा दो के बराबर है, ठीक है। सारणिक निकालेंगे पहली पंक्ति के सापेक्ष तो इधर आ जाएगा दो, प्लस माइनस प्लस चिन्ह क्रम से चलेगा, यहाँ पे आ जाएगा माइनस का तैंतीस माइनस का आठ, फिर आएगा माइनस का दो, इधर अंदर आएगा माइनस तीन माइनस बीस माइनस तीन माइनस बीस, फिर आएगा माइनस का एक दो माइनस पचपन, ठीक है, दो माइनस पचपन। अब इसको सरल करते हैं तो अपने पास आएगा देखो तैंतीस और आठ इकतालीस, इकतालीस को दो से गुणा करेंगे तो अपने पास आ जाएगा माइनस का बयासी, ठीक है। उसके बाद आगे चलते हैं तो ये तेईस हो गया, तेईस दूना छियालीस प्लस का, ठीक है। और यहाँ पे भी देखो माइनस का तिरपन बचा, अब ये माइनस तिरपन इससे गुणा हो जाएगा माइनस से तो अपने पास प्लस का तिरपन आ जाएगा, ठीक है। आगे सरल करते हैं तो प्लस वालों को जोड़ते हैं पहले, तो छः और तीन नौ, और पाँच और चार नौ, ठीक है। अब इसमें से घटाएंगे माइनस का बयासी, तो देखो सीधा सही अपने पास घट रहा है, नवासी निन्यानवे से नवासी घटाएंगे तो दस बच गया, और फिर नवासी में से ये सात और घटेंगे तो आ, देखो दस और सात सत्रह बच गया मेरे पास, सत्रह बच गया। ये किसका मान आ गया, डेल्टा टू का मान आ गया। अब निकालते हैं डेल्टा थ्री का मान, ठीक है। तो देखो डेल्टा थ्री किसके बराबर होगा, पहली पहला स्तंभ तो वही रहेगा दो एक पाँच, ठीक है, और ये जो दूसरा स्तंभ था ये तीसरे स्तंभ में पहुंच जाएगा अचर पदों का, ठीक है। अब देखो दूसरा स्तंभ क्या था यहाँ पे, एक माइनस तीन एक, ठीक है, एक माइनस तीन एक, एक माइनस तीन और एक, ठीक है। यहाँ पे देखो थोड़ी सी गलती कर दी मैंने, यहाँ पे माइनस तीन आएगा और यहाँ पे दो आएगा, ठीक है, ये माइनस तीन है और ये दो है। अभी देखो इसका सारणिक निकालते हैं तो यहाँ पे प्लस माइनस प्लस चिन्ह क्रम से चलेगा, पहली पंक्ति के सापेक्ष इसका प्रसार करता हूँ तो यहाँ पे आ जाएगा दो, पंक्ति स्तंभ को छोड़ेंगे माइनस छः और ये माइनस का ग्यारह, फिर आएगा एक माइनस के साथ, और यहाँ पे देखो दो माइनस पचपन, दो माइनस पचपन, ठीक है, और यहाँ पे प्लस दो और अंदर क्या आएगा एक प्लस पंद्रह, एक प्लस पंद्रह। अब इसको सरल कर लेते हैं तो यहाँ पे देखो ग्यारह और छः सत्रह, सत्रह दूनी चौंतीस माइनस का, ठीक है, यहाँ पे देखो माइनस का तिरपन, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस का तिरपन, और फिर यहाँ पे पंद्रह एक और सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, ये हो गया। ये डेल्टा थ्री का मान है, इसको थोड़ा सरल कर लेते हैं हम लोग। तो देखो यहाँ से मेरे पास माइनस दो बचेगा, तिरपन में से माइनस दो जाएगा तो प्लस का इक्यावन बच जाएगा, ये डेल्टा थ्री का मान आया, ठीक है। अब देखो एक्स वाई जेड का मान निकालते कैसे हैं, एक्स का मान मेरे पास होता है बराबर डेल्टा वन बटा डेल्टा के, वाई का मान मेरे पास बराबर होता है डेल्टा टू बटा डेल्टा के, और जेड का मान मेरे पास बराबर होता है डेल्टा थ्री बटा डेल्टा के, ठीक है। अब देखो सारे मान मैंने निकाल दिए, डेल्टा का मान मेरे पास ऊपर ही ऊपर सत्रह आया था, फिर चौंतीस आया, फिर मेरे पास जो है सत्रह और इक्यावन आया, ठीक है। तो यहाँ पे मैं फिर से लिख देता हूँ, डेल्टा वन बराबर सत्रह आया, डेल्टा सॉरी डेल्टा वन बराबर तो मेरे पास चौंतीस आया था, डेल्टा बराबर सत्रह आया था, ये चौंतीस आया, डेल्टा बराबर मेरे पास सत्रह आया था, ये फिर से अपने पास सत्रह आया था, और डेल्टा थ्री बराबर अपने पास आ गया इक्यावन के बराबर। तो एक्स का मान निकालेंगे चौंतीस बटा सत्रह बराबर दो, ठीक है। इसी तरह वाई और जेड का मान भी निकालेंगे तो वाई बराबर मेरे पास आ गया सत्रह बटा सत्रह, ये एक के बराबर आ गया। इसी तरह जेड का मान देखते हैं तो इक्यावन बटा सत्रह ये तीन के बराबर आ गया। तो एक्स वाई जेड का मान युग्म में लिख देता हूं मैं, एक्स वाई जेड का मान मेरे पास आ गया कितना, दो एक तीन, और मेरे को केवल एक्स वाई जेड का मान निकालना था, यही समीकरणों का हल है और यही मेरा उत्तर हो जाएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।